पूज्य गुरुदेव संत श्री asharamji bapu की चिकित्सा निर्विघ्न संपन्न हो एवं पूज्य श्री पूर्ण रूपेण स्वस्थ हो, शीघ्र ashram पधारे, इस हेतु Sant Shri Asharamji ashram अहमदाबाद के तत्वावधान में श्री गणेश चतुर्थी के निमित्त ग्यारह दिवसीय जप अनुष्ठान का आयोजन छह से सोलह सितंबर दो हज़ार चौबीस दरमियान किया जा रहा है। गणेश चतुर्थी को किए गए जप dhyan का फल सौ गुना अधिक होता है। गणेश चतुर्थी सात सितंबर को है, लेकिन इसका आरंभ छह को ही हो रहा है और छह सितंबर को भगवान श्री वराह की जयंती है, इसलिए ये दिन बहुत ही पावन और पुण्यदायी है। इस दिन हरितालिका तीज भी है, संत चरणदास जी की जयंती भी है। गणेश चतुर्थी के निमित्त दिनांक छह सितंबर शुक्रवार रात्रि आठ बजे से आरंभ होकर सोलह सितंबर सोमवार तक ग्यारह दिवसीय जप अनुष्ठान का आयोजन किया गया है। जप से पूर्व मन ही मन ये प्रार्थना कर लें, हमारे संपूर्ण विघ्नों का निवारण हो, जिससे हमको हमारे गुरुदेव पूज्य संत श्री asharamji bapu का प्रत्यक्ष सानिध्य ashram में शीघ्र मिले। इसमें जो भी विघ्न आ रहे हैं उनका विनाश हो। फिर ओम गम गणपतये नमः मंत्र की एक माला जप करें। तत्पश्चात पूज्य बापूजी स्वस्थ हों, इस हेतु सर्वरोगनाशक मंत्र का इस प्रकार से संकल्प करके एक से तीन माला जप करें। संकल्प है, पूज्य संत श्री asharamji bapu स्वस्थ हों, शीघ्राति शीघ्र स्वस्थ हों। ओम ओम ओम। पूर्ण स्वस्थ हो। ओम ओम ओम। पूर्ण निरोग हो। ओम ओम ओम। मेरा यह दृढ़ संकल्प ब्रह्मांड व्यापी हो रहा है। हरि ओम ओम ओम। फिर इस मंत्र का माला से जप करें। अच्युताय गोविंदाय अनंताय नाम भेषजात नश्यन्ति सर्वरोगाणि सत्यम सत्यम वदाम्यहम। छह सितंबर को चंद्र दर्शन निषिद्ध होने के काल में रात्रि आठ से नौ बजे के बीच एवं सात सितंबर को रात्रि आठ बजे से लेकर नौ बजकर तीस मिनट तक गणेश चतुर्थी होने से इस दिन भी चंद्र दर्शन के निषिद्ध काल तक अहमदाबाद ashram से लाइव में सामूहिक कार्यक्रम किया जाएगा। अन्य दिनों में अपने अपने समयानुसार प्रतिदिन दिन भर में कभी भी जप की संख्या पूरी कर लेनी है। यदि छह और सात सितंबर के निषिद्ध समयों में भूलवश किसी को चंद्र दर्शन हो गया हो तो सात सितंबर रात्रि नौ बजकर तीस मिनट के बाद अहमदाबाद ashram में स्यमंतक मणि की कथा का पाठ एवं मंत्र का जप होगा। ashram के लाइव चैनल से जुड़कर इसका लाभ ले सकते हैं। ये कथा सुनने से एवं मंत्र जपने से चंद्र दर्शन के दोष का दुष्प्रभाव कट जाता है।